Hello guys, welcome back to Deorari Pathshala. So guys, today topic of discussion is blood and circulation, red blood corpuscles. ठीक है, सो ये blood and circulation का Part-4 है। ठीक है, जिसमें मैंने लास्ट पार्ट 3 में भी मैंने रेड ब्लड कॉर्पसल्स आपको पढ़ाया था, वही हम कंटिन्यू आज Part-4 में भी करेंगे। ठीक है, ये टॉपिक है यूनिट नंबर 7 सिस्टम फिजियोलॉजी एनिमल से। ठीक है, तो मैं इनको पार्ट्स में पढ़ा रही हूँ। अगर कोई स्टूडेंट नया आया है आज क्लास में तो मेक श्योर कि आप पहले पिछले वाले पूरे पार्ट्स पढ़ लीजिए, पार्ट 1 2 3 4। आपको प्लेलिस्ट का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो भी स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहे हैं CSIR NET, GATE, ICMR, DBT JRF के लिए, साथ ही साथ MSc व BSc स्टूडेंट्स के लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, तो वीडियो को पे चलने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें। So let's proceed. Okay, तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, हम Red Blood Cells को ही कंटिन्यू करेंगे। लास्ट क्लास में मैंने आपको बोला था कि मैं haemoglobin उतना डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगी, बट मैं थोड़ा बहुत पोर्शन जो कि आपको जानना ज़रूरी है, थोड़ा बहुत haemoglobin के बारे में, वो मैं यहाँ पर जो है वो पढ़ाऊँगी। ठीक है, तो आज भी हम आरबीसी को ही कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, blood ग्रुप्स हम आ, किसी और दिन पढ़ेंगे। ठीक है, मतलब इसी कंटिन्यूएशन पार्ट में पढ़ेंगे, बट अभी हम फ़िलहाल Red Blood Cells के बारे में और ज़्यादा डिटेल्स में पढ़ेंगे। ठीक है, चलो गाइज़, सो, सबसे पहले बात कर लेते हैं haemoglobin की। ठीक है, तो haemoglobin क्या है? <clears throat> RBC का क्या है? पिगमेंट है। ठीक है, जो इन आरबीसी जो रेड जो Red Blood Cells हैं आपकी, उसमें क्या आता है? रेड कलर का पिगमेंट होता है। ठीक है, red colour pigment, respiratory pigment हम उसे बोलते हैं, रेस्पिरेटरी पिगमेंट। ठीक है, पिगमेंट जिसे हम क्या बोलते हैं, क्या है वो? आप हमारा haemoglobin. ठीक है, haemoglobin. ठीक है, ये रेस्पिरेटरी पिगमेंट है haemoglobin. ठीक है, is present. ठीक है, तो ये हमारे कहाँ प्रेजेंट होते हैं? आरबीसी में प्रेजेंट होता है। It is an respiratory pigment. ठीक है, ये कहाँ प्रेजेंट होता है आरबीसी में? ये प्रेजेंट होता है present in stroma of RBC. अगर कभी पूछ लिया जाए कहाँ प्रेजेंट होता है तो स्ट्रोमा ऑफ आरबीसी में प्रेजेंट होता है। ठीक है, नॉर्मल अमाउंट में अगर कितना अमाउंट जो है वो haemoglobin का हमारे अंदर होना चाहिए, ठीक है, तो वो देखते हैं। नॉर्मल अमाउंट जो होता है haemoglobin का वो कितना होना चाहिए, ठीक है, कितना होना चाहिए, तो देखते हैं। सबसे पहले हम ह्यूमन की बात करते हैं, आ, मतलब ह्यूमन में यानी चिल्ड्रंस में, चिल्ड्रंस की सबसे पहले बात कर लेते हैं। चिल्ड्रंस में आपका जो haemoglobin है वो कितना होता है जनरली 16.5 ग्राम। ठीक है, 16.5 ग्राम पर 100 ml में। ठीक है, पर 100 ml में 16.5 ग्राम होता है। अगर मैं आपको बोलूँ कि एडल्ट मेल में कितना होता है, एडल्ट मेल में, ठीक है, मेल में कितना होता है, तो ये होता है एडल्ट मेल में, this is an average, okay. तो एवरेज होता है आपका 15.5 ग्राम, ठीक है, यानी चिल्ड्रंस में haemoglobin ज़्यादा होता है, ठीक है, मैंने आपको बताया था चिल्ड्रंस में Red Blood Cells भी बहुत ज़्यादा होते हैं और, ठीक है, और haemoglobin भी ज़्यादा होता है। एडल्ट मेल में 15.5 ग्राम पर 100 एम एल में होता है, ठीक है। और आपका जो एडल्ट फीमेल है, ठीक है, एडल्ट फीमेल में, फीमेल की अगर मैं बात करूँ तो इनमें और कम होता है, ठीक है, इनमें होता है अराउंड 14 ग्राम पर 100 M L. This is an average, okay. तो 14 की जगह 12 भी हो सकता है, 13 भी हो सकता है, 15 भी हो सकता है, दिस इज़ एन एवरेज, ठीक है। एक एवरेज कैलकुलेट किया गया तो जिसमें चिल्ड्रंस में सबसे ज़्यादा देखने को मिला, देन एडल्ट मेल में, देन एडल्ट फीमेल में, ठीक है। तो इसका काम क्या है, ऑक्सीजन को कैरी करना, और इसका रोल क्या है, फंक्शन अगर मैं बात करूँ, फंक्शन क्या है, ठीक है, फंक्शन की अगर मैं बात करूँ तो ये क्या करता है, कैरी ऑक्सीजन करता है, carry oxygen O two and C O two, C O two को भी कैरी करता है, ठीक है, ओके। तो दोनों को कैरी करता है, ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है, ठीक है। और it is also act as a buffer, buffer की तरह भी ये काम करता है, ठीक है, एक्ट एज बफर, ठीक है, बफर की तरह भी ये काम करता है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें थी, ठीक है। और इसका मॉलिक्यूलर वेट भी देख लेते हैं, मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है, यहीं पे देख लेते हैं, मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है, अराउंड 67,200 के अराउंड जो है वो haemoglobin का मॉलिक्यूलर वेट होता है, ठीक है। अब haemoglobin जो है वो दो टर्म से बना हुआ है, हीम प्लस ग्लोबुलिन, ठीक है, हीम प्लस ग्लोबुलिन, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग रॉन्ग है, ठीक है, इसको कर, ठीक है। तो haemoglobin, haemoglobin यानी हीम प्लस ग्लोबिन, दो आ, नामों से ही बना है, हीम प्लस ग्लोबुलिन, ठीक है। तो ये देखो <clears throat> जो haemoglobin है हमारा, यहाँ पे मैं हीम जो है आपका अराउंड कितना होता है आ, हमारी बॉडी में, मतलब haemoglobin में कितना हीम होता है, अराउंड 5% जो है वो हीम होता है और 95% जो है वो ग्लोबुलिन होता है, ठीक है। Haem is a lipid part, this is a lipid part of haemoglobin, ठीक है, लिपिड पार्ट, ये लिपिड पार्ट होता है, और globulin is a protein part, ठीक है, ये प्रोटीन का पार्ट होता है, ठीक है। तो इन दोनों से मिलकर बनता है हमारा haemoglobin, ठीक है। जो हीम है, हीम में दो चीज़ें होती है, एक तो फेरस आयन आयरन होता है और एक प्रोटोपोर्फायरिन रिंग होती है, ठीक है। दो चीज़ें इसमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। प्रोटो, ये आयरन, फेरस आयरन जो है ये बीच में इस तरीके से होता है, ठीक है, और इसके चारों तरफ से जो रिंग स्ट्रक्चर होता है इसे हम प्रोटोपोर्फायरिन रिंग बोलते हैं, ठीक है। ये प्रोटोपोर्फायरिन रिंग जो है वो इस तरीके से, जैसे आप डायग्राम में देख सकते हो, इस तरीके से ये कंप्लीट प्रोटोपोर्फायरिन रिंग प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम हीम की बात कर लेते हैं, हीम कैसे काम करता है, ठीक है। तो हीम, सबसे पहले हम हीम, हीम वाला पार्ट पढ़ते हैं, ठीक है।
First one is our heme, ठीक है। Heme, heme is a lipid part, जैसे मैंने आपको बताया हीम क्या है हमारा लिपिड पार्ट है, ठीक है। It is the lipid part, okay. Next है it is composed of iron pro, porphyrin ring, ठीक है। इसमें जो है वो आयरन पोरफायरिन रिंग प्रेजेंट होती है, ठीक है, जो कि F E two plus state में होती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, composed of, composed of iron protoporphyrin ring in which iron is present in F E two plus stage, ठीक है। F E two plus state में जो है वो आयरन प्रेजेंट होता है, यानी एफ ई टू स्टेट को हम क्या बोलते हैं, फेरस स्टेट, ठीक है। तो फेरस स्टेट में जो है वो आयरन जो है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसी स्टेज में जो है वो ऑक्सीजन जो है haemoglobin से बाइंड करता है, यानी F E two plus state में जब आयरन होता है इसमें तो तभी ऑक्सीजन इससे बाइंड करता है, अदरवाइज जो है वो ऑक्सीजन बाइंड नहीं करता है, ठीक है। नाउ है व्हेन uh, जब ग्लोबुलिन कंबाइन करता है ऑक्सीजन के साथ में तो ये एक अनस्टेबल कंपाउंड बनाता है, ठीक है। सो व्हेन ओके, तो जब haemoglobin कंबाइन करता है ऑक्सीजन के साथ में तो वो क्या, किसका फॉर्मेशन करता है, एक अनस्टेबल कंपाउंड का, जिसका नाम क्या है, ऑक्सी haemoglobin, ठीक है, haemoglobin, ठीक है। ऑक्सी haemoglobin हम उसे बोलते हैं जब haemoglobin कंबाइन करता है ऑक्सीजन के साथ में। This is an unstable, unstable compound, ठीक है। ये स्टेबल नहीं होता है, अनस्टेबल फॉर्म में होता है। और इसे ही जब ऑक्सी haemoglobin बनता है तो उसे ही हम क्या बोलते हैं कि blood का क्या हो गया है, ऑक्सीजनेशन। तो blood ऑक्सीजनेशन जो है वो हो चुका है, ठीक है। आई बात समझ में, ठीक है। नेक्स्ट है जो ईच एक haemoglobin में जो कितने मॉलिक्यूल कैरी करता है, जो ईच haemoglobin है वो फोर ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स को कैरी करता है, ठीक है। So each molecule, each molecule of haemoglobin carry four oxygen, ठीक है, फोर ऑक्सीजन को जो है वो कैरी करता है, ठीक है। आई बात समझ में, ठीक है। एक अगर हम मैं बोलूँ कि एक ग्राम haemoglobin कितना जो है वो ऑक्सीजन कैरी करता है, अगर हम इसमें टर्म में कैलकुलेट करें तो नेक्स्ट पेज से बताते हैं, ठीक है। So one gram, one gram of H B यानी haemoglobin, जो एक ग्राम haemoglobin है वो कैरी करता है कितना oxygen, carry one point three four M L oxygen को कैरी करता है, ठीक है। आई बात समझ में। नेक्स्ट है अगर मैं हंड्रेड एम एल ऑफ blood लूँ, ठीक है, In hundred M L of blood. तो मैं अगर आपसे पूछूं, मतलब क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कि 100 एम एल ऑफ blood में, ठीक है, 15 ग्राम haemoglobin होता है, ठीक है, 15 ग्राम haemoglobin प्रेजेंट होता है, ठीक है। 100 एम एल ऑफ blood अगर आप लोगे तो उसमें अराउंड 15 ग्राम haemoglobin होगा, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए कि ऑक्सीजन का अमाउंट कितना, कितना ऑक्सीजन जो है वो 100 एम एल blood कैरी करेगा, तो अगर उसमें 15 ग्राम haemoglobin है तो वो कितना ऑक्सीजन कैरी करेगा, अराउंड 20 एम एल ऑक्सीजन जो है वो कैरी करेगा। So 20 M L of O two is transported supported by 100 M L of blood, ठीक है, 100 एम एल ऑफ blood, ठीक है। कैसे कैलकुलेट किया, तो जब 1 ग्राम haemoglobin 1.34 एम एल ऑक्सीजन कैरी कर रहा है तो 15 ग्राम कितना करेगा, 15 इंटू वन थर्टी फोर, ठीक है, यानी 100 एम एल में 15 ग्राम haemoglobin है, तो 100 एम एल के लिए कैलकुलेट करेंगे तो 15 इंटू वन पॉइंट थ्री फोर, तो वो कैलकुलेट करके फाइनली कितना आंसर आ जाएगा हमारा, कितना आ जाएगा, 20 एम एल ऑक्सीजन, ठीक है। तो 20 एम एल जो है वो ऑक्सीजन को कैरी करेगा, ठीक है। तो ये सारी बातें जो है वो ध्यान रखनी है। 100 एम एल ऑफ blood कितना ग्राम, अ, haemoglobin कैरी करता है, ठीक है, और कितना 1 ग्राम haemoglobin जो है कितना ऑक्सीजन कैरी करता है, ये भी हमें ध्यान रखना है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है, अ, अगर haemoglobin जो है ऑक्सीजन ओ थ्री के साथ में अगर रिएक्ट कर जाए तो क्या होगा, ठीक है, यानी ओ थ्री के साथ में जब haemoglobin रिएक्ट कर जाए, ठीक है, if haemoglobin react with O three, ठीक है, ओ थ्री के साथ में अगर रिएक्ट कर दिया कर जाए तो ये, ये क्या हो जाता है, it become oxidised, it become oxidised, ठीक है, ऑक्सीडाइज्ड हो जाएगा। एंड ऑक्सीडाइज्ड haemoglobin को हम क्या बोलेंगे, and oxidised haemoglobin called as क्या बोलते हैं, मिथेमो, मैट haemoglobin, ठीक है, मैथ इसमें एक, अ, कैलकुले-, अ, नाम आ जाएगा मैट haemoglobin, ठीक है, मैट haemoglobin, ठीक है। तो ये बारी टर्म भी आपको क्या करना है, लर्न रखना है, ठीक है। ओके, तो this is an stable compound, ठीक है, this is also an stable compound, stable compound, और ये कंपाउंड फिर क्या नहीं कर पाएगा, ऑक्सीजन को कैरी नहीं कर पाएगा, ठीक है। So does not carry oxygen, oxygen को जो है वो ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। आई बात समझ में? तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है अगर haemoglobin जो है वो रिएक्ट कर जाए, if haemoglobin react with carbon monoxide, carbon monoxide के साथ में अगर रिएक्ट कर जाए तो क्या होगा, it is also form an stable compound that we called as carboxy haemoglobin, ठीक है, कार्बोक्सी haemoglobin हम उसको बोलेंगे। और कार्बोक्सी haemoglobin जब बनता है तो ये क्या होता है, वेरी स्टेबल कंपाउंड होता है, ठीक है, स्टेबल कंपाउंड होता है, ठीक है, and enable to carry oxygen, ठीक है, डज नॉट कैरी ऑक्सीजन, ठीक है, कोई ऑक्सीजन को ये जो है वो कैरी नहीं करता है, ठीक है। तो ये सारी कहानी थी हीम पार्ट की, ठीक है। हीम का स्ट्रक्चर, एक और स्ट्रक्चर है यहाँ पर, ये टू डायमेंशन स्ट्रक्चर है हीम का, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हो ये पूरी पॉरफायरिन रिंग है, ठीक है, ये जो कंप्लीट आपको देखने को मिल रही है ये पूरी पॉरफायरिन रिंग है। इसके बीच में आपको आयरन दिखेगा इन फेरस स्टेज, यानी F E two plus stage में यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसी स्टेज पे ये ऑक्सीजन के साथ में बाइंड करता है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, आयरन जो है वो ऑक्सीजन के साथ में किस स्टेज पे बाइंड करता है, F E two plus stage में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट वाला पार्ट आता है दैट इज़ ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन यानी प्रोटीनियस पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपको तो this is a globin part. Globin part में क्या है, ग्लोबिन क्या है, एक प्रोटीन है, ठीक है, this is an protein, protein है। कैसा प्रोटीन है, क्वाटनरी, क्वाटनरी प्रोटीन है, क्वाटरनरी प्रोटीन यानी क्वाटनरी स्ट्रक्चर है। जैसे primary structure of protein, secondary structure, tertiary structure, this is an quaternary structure, okay. So this is an haemoglobin multimeric protein composed of two identical alpha, A is a <clears throat> sub unit of two identical beta B sub unit, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं दो, अ, चार sub unit, alpha one, alpha two, beta one, beta two, दो चार सब यूनिट जो है आपको देखने को मिल रही हैं, ठीक है। सो ग्लोबुलिन पार्ट के बारे में ज़रा डिस्कस करते हैं इन डिटेल। ग्लोबिन पार्ट, ठीक है, ग्लोबिन पार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। तो this is a proteinaceous part, यानी प्रोटीन पार्ट है, ठीक है, प्रोटीन पार्ट है। इसमें जो ग्लोबुलिन प्रोटीन है ये चार पॉलीपेप्टाइड से कंपोज्ड होती है, ठीक है। This is an quaternary structure of protein, ठीक है, composed of, composed of four polypeptide chain, ठीक है, फोर पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है, चार पॉलीपेप्टाइड चेन से कंपोज्ड होती हैं, ठीक है। तो उनको देखते हैं ज़रा, ठीक है। सबसे पहले आता है that is alpha polypeptide chain, ठीक है। The first one is alpha polypeptide chain, alpha polypeptide पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है। तो अल्फा पॉलीपेप्टाइड चेन में कितने अमाइनो एसिड होते हैं, 141 अमाइनो एसिड से ये बनता है, ठीक है, ठीक है। तो दो अल्फा पॉलीपेप्टाइड चेन होती हैं, ठीक है, ये कितनी होती हैं, इंटू टू, क्योंकि दो चेन होती है, दो अल्फा होते हैं, ठीक है। Second is the beta, beta polypeptide chain, ठीक है, इसमें कितने अमाइनो एसिड होते हैं, 146 अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ये भी कितने होती हैं, इंटू टू, यानी दो होते हैं, तो दो दो मिलकर क्या हो गई, चार। तो चार जो है वो स्ट्रक्चर बनाती हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, अल्फ़ा वन, इस तरीके से, ठीक है, बीटा वन, ठीक है, this is alpha two, this is, this is beta two और दिस इज़ अल्फ़ा टू, ठीक है। इस तरीके से जो है स्ट्रक्चर बनाते हैं। जो अल्फ़ा वन अल्फ़ा टू है, ये दोनों के दोनों कि-, कितने अमाइनो एसिड से बने रहते हैं, 141 अमाइनो एसिड, यानी 141 से ये बना होगा, 141 से ये बना होगा, बीटा वन बीटा टू ये 146, ये भी 146 अमाइनो एसिड से बना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। देन, अ, कुछ और पॉलीपेप्टाइड चेन्स भी प्रेजेंट होती हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ अल्फ़ा बीटा होती हैं, और भी डिफरेंट टाइप के, अ, जो है haemoglobin में प्रेजेंट हो सकती हैं चेन, जैसे कि, अ, gamma chain, gamma polypeptide chain हो सकती है, गामा पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है। गामा पॉलीपेप्टाइड चेन में, अ, जो है 146 अमाइनो एसिड्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका डेल्टा, डेल्टा पॉलीपेप्टाइड चेन भी होती है, पॉलीपेप्टाइड चेन भी होती है, ठीक है। इसमें कितने अमाइनो एसिड प्रेजेंट होते हैं, इसमें भी सेम 146 अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। सो अगर मैं बोलूँ कि नॉर्मल ह्यूमंस में कितना जो है वो haemoglobin प्रेजेंट होता है, यानी हमारे अंदर कंपोजिशन क्या होता है haemoglobin का, ठीक है, तो हमारे अंदर तीन तरीके के जनरली एडल्ट में haemoglobin देखने को मिलते हैं, ठीक है। सबसे पहला है, यहाँ पे लिख लेते हैं, on the basis of composition polypeptide chain, haemo, आ, जो पॉलीपेप्टाइड चेन है haemoglobin की वो थ्री टाइप्स की हैं, ठीक है। पॉलीपेप्टाइड चेन ऑफ haemoglobin मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, ठीक है, of three types, three types की हैं, ठीक है। कौन कौन सी हैं, पहला है आपका that is H B A, H B A haemoglobin, ठीक है, ये हमारे अंदर प्रेजेंट होता है, H B A adult haemoglobin है, ठीक है, एडल्ट haemoglobin है, ठीक है। और ये 90% जो है हमारी, हमारे बॉडी में जो है 90% अराउंड जो है वो यही प्रेजेंट होती हैं, ठीक है, एच बी ए haemoglobin, ठीक है। इसमें हमारे अंदर कंसिस्ट होता है 2 alpha chain plus 2 beta chain, दो अल्फा दो बीटा चेन जो है वो मेजरली एच बी ए haemoglobin हमारे अंदर प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट आता है आपका H B A two, H B A two भी हमारे अंदर प्रेजेंट होता है, एच बी ए टू, ठीक है। इसको भी अब हम एडल्ट haemoglobin बोलते हैं, एडल्ट haemoglobin बोलते हैं, ठीक है। और ये अराउंड 3% जो है हमारे blood में प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसमें जो चेन होती है हमारे अंदर, अ, दो अल्फ़ा चेन तो होती ही होती है, लेकिन बीटा की जगह जो है वो दो डेल्टा चेन आ जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका थर्ड वन, is H B F, ठीक है। एच बी एफ, एफ का फुल फॉर्म क्या है? That is fetal haemoglobin, that is fetal haemoglobin. Fetal haemoglobin भी हमारे अंदर अराउंड सेवन परसेंट प्रेजेंट होता है, काफ़ी कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है क्योंकि ये फीटस में ज़्यादा होता है, ठीक है। जब फीटस स्टेज में होता है तो उस टाइम पे जो है वो ज़्यादा प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अडल्ट में तो ये बहुत कम हो जाता है। तो इसमें दो अल्फ़ा चेन तो सेम रहेगी, लेकिन जो बीटा चेन है उसकी जगह कौन सी आ जाती है, टू गामा चेन, ठीक है। जो गामा होती है, ठीक है, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे gamma, gamma chain has more affinity, more affinity for oxygen than beta chain, ठीक है। बीटा चेन के मुकाबले जो गामा चेन होती है इसकी जो एफिनिटी है ऑक्सीजन के लिए वो बहुत ज़्यादा होती है। दैट्स वाई जो फीटल है, फीटल अपने मदर के ब्लड से ऑक्सीजन को ले ले, ले पाता है, ठीक है, क्योंकि उसको क्या चाहिए, मदर के ब्लड से लेना पड़ता है। जैसे हम तो क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट एयर से ले रहे हैं, यानी एयर हमारी एल्वियोलाई में आ रही है और एल्वियोलाई से डायरेक्टली हीमोग्लोबिन जो ऑक्सीजन है वो डिफ्यूज़ कर रहा है ब्लड में और हीमोग्लोबिन वहाँ से ऑक्सीजन कैरी कर रहा है। लेकिन अब फीटस को तो एयर में डायरेक्ट नहीं होता है, है ना, उसे तो मदर के ब्लड से लेना पड़ता है, चाहे ऑक्सीजन हो चाहे न्यूट्रिएंट हो, है ना। तो मदर के ब्लड से लेना है तो इसीलिए उसको क्या चाहिए, ऐसी ग्लोबुलिन चेन चाहिए जो इसकी कि ऑक्सीजन के लिए ज़्यादा एफिनिटी हो। तो दैट्स वाई उसके पास कौन सी चेन होती है, गामा चेन प्रेजेंट होती है, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट मैं आपसे बात कर देती हूँ, कर लेती हूँ लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी के बारे में, ठीक है। आरबीसी का ज़रा लाइफ स्पैन देख लेते हैं। लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसीज, ठीक है, आरबीसीज का लाइफ स्पैन। तो ह्यूमन की अगर मैं बात करूँ, सारे ऑर्गेनिज्म में अलग अलग देखने को मिलता है लाइफ स्पैन, ठीक है। और ठीक है, ऑर्गेनिज्म टू ऑर्गेनिज्म ये डिपेंड करता है कि किस में कितना जो है वो लाइफ स्पैन प्रेजेंट होगा, ठीक है। ओके, तो अगर मैं ह्यूमन की बात करूँ सबसे पहले, तो ह्यूमन में तो सभी को पता होगा, ह्यूमन में जो आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है वो कितना होता है, वन ट्वेंटी डेज़ का होता है, ठीक है। नेक्स्ट है न्यू बॉर्न बेबी की अगर मैं बात करूँ, अभी अभी न्यू बॉर्न बेबी हुआ है तो उसमें न्यू बॉर्न बेबी में जो एवरेज जो लाइफ स्पैन होता है आरबीसी का वो कितना होता है, हंड्रेड डेज़ का होता है, ठीक है। अगर फ्रॉग की बात करूँ, फ्रॉग में कितना होता है, तो फ्रॉग में भी हंड्रेड डेज़ का जो है वो आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है। डॉग्स की बात करूँ, डॉग्स में जो आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है वो भी वो वन ट्वेंटी फोर डेज़ का होता है, ठीक है, वो वन ट्वेंटी फोर डेज़ का होता है। रैबिट की मैं अगर बात करूं, रैबिट की भी बात कर लेते हैं, तो रैबिट में जो है वो एटी डेज़ का जो है वो लाइफ स्पैन देखा जाता है आरबीसी का, ठीक है। तो मैमल्स का जो एवरेज ऑन एन एवरेज है, अगर मैं मैमल्स की बात करूं, मतलब ह्यूमन तो वन ट्वेंटी डेज़ है, ठीक है, लेकिन अगर मैं मैमल्स की बात करूं, कंप्लीट मैमल्स में जब ये ये सारे के सारे मैमल्स, मतलब फ्रॉग को छोड़ के तो सारे मैमल हैं, डॉग, रैबिट, ह्यूमन, ठीक है, न्यू बॉर्न बेबी। तो मैमल्स की अगर मैं बात करूँ तो मैमल्स में जो है वो ऑन एन एवरेज कितना आ रहा है, वन ट्वेंटी डेज़ से वन ट्वेंटी सेवन डेज़ के बीच में जो है वो ऑन एन एवरेज जो है वो आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं गाइस। ओके, नेक्स्ट है production of red blood cells, ठीक है। तो हम production of red blood cells देखेंगे कि कौन कौन से एरिया जो है बॉडी में हमारे जो कि रेड ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो early weeks of embryonic life, यानी जब एम्ब्रायोनिक स्टेज में बेबी होता है, ठीक है, अर्ली वीक्स होते हैं एम्ब्रायोनिक स्टेज में, ठीक है, जिसे हम ठीक है, तो उस टाइम पे जो रेड रेड ब्लड सेल्स होती हैं वो कैसी होती हैं, primitive nucleated red blood cells होती हैं, और वो प्रोड्यूस करता है कौन, यॉक सैक, ठीक है, यॉक सैक प्रोड्यूस करता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो early weeks of embryonic life में जो आरबीसी होते हैं, एक तो न्यूक्लिएटेड होते हैं, दूसरा वो प्रोड्यूस होते हैं थ्रू यॉक सैक से, ठीक है। अगर मैं मिडिल ट्राइमेस्टर की बात करूं ऑफ गेस्टेशन, जब मिडिल ट्राइमेस्टर होता है गेस्टेशन का, तो लीवर जो है वो मेन ऑर्गन होता है रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन का, ठीक है। तो पहले यॉक सैक होता था, फिर उसके बाद कौन होता है, लीवर होता है मिडिल ट्राइमेस्टर ऑफ गेस्टेशन में। लीवर जो है वो मोस्ट ऑफ द आरबीसी को प्रोड्यूस करता है, लेकिन कुछ नंबर में स्प्लीन और लिम्फ नोड्स भी प्रोड्यूस करते हैं, तो आपको सब याद रखना है। नेक्स्ट आता है आपका जब लास्ट मंथ होता है प्रेगनेंसी का, ठीक है, और गेस्टेशन का लास्ट मंथ होता है और बेबी के बर्थ के बाद, ठीक है, लास्ट मंथ और बेबी के बर्थ के बाद जो रेड ब्लड सेल्स प्रोड्यूस होते हैं वो एक्सक्लूसिवली कौन करता है, आपका बोन मैरो करता है। यानी अभी हम लोगों में कौन कर रहा होगा, बोन मैरो जो है वो प्रोड्यूस करता है। यानी जब से हम लास्ट गेस्टेशन पीरियड में थे और जब से हमारा जन्म हुआ है तब से हमारे हमारा आरबीसी कौन प्रोड्यूस कर रहा है, बोन मैरो प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है, ठीक है, तो बोन मैरो में भी आपकी डिफरेंट टाइप की बोन्स आती हैं, ठीक है, जो कि रेड ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये ग्राफ दे रखा है, ये सेलुलर, ये परसेंटेज है, कितना परसेंटेज जो है वो आपका रेड ब्लड सेल्स कौन कौन प्रोड्यूस कर रहा है, और ये एज है हमारी लाइफ की, ठीक है।
So the the marrow is essentially all bones produce red blood cells until a person is five year old. अगर कोई पाँच साल है या पाँच साल से छोटा है, ठीक है, पाँच साल तक जो है वो, जैसे यहाँ पे एज दे रखा है पाँच साल, फाइव ईयर्स तक जो पर्सन है उसमें सारे बोन मैरो जो है वो लगभग सारे जितने भी बोन मैरो है हमारे अंदर, चाहे टीबिया हो, फीमर हो, रिब हो, स्टर्नम हो, वर्टिब्रा हो, ठीक है, सबके सब जो है वो क्या करते हैं, रेड ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। जब the marrow of the long bones, जो लॉन्ग बोन्स होती है हमारी, जैसे फीमर हो गया, टीबिया हो गया, ठीक है, except for the proximal portion of the humeri tibia become fatty and produce no more RBC after the twenty years, ठीक है। जब हमारी उम्र ट्वेंटी ईयर्स की हो गई थी, ठीक है, या ट्वेंटी ईयर्स के थे हम, तब तक हमारे लॉन्ग बोन्स हमारे लिए क्या करते थे, most of the RBC produce करते थे। लेकिन जब हम ट्वेंटी एज हमारी क्रॉस हो जाएगी उसके बाद लॉन्ग बोन्स हमारे लिए क्या नहीं बनाएंगी, आरबीसी नहीं बनाएंगी। तो ट्वेंटी एज तक ही जो है वो टीबिया और फीमर जो है वो क्या करता है, रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन करता है। देखो यहाँ पे सबसे मैक्सिमम प्रोडक्शन है, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स का, और धीरे धीरे जैसे जैसे एज बढ़ रही है वैसे वैसे वो क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है, राइट। तो कम होता जा रहा है, ट्वेंटी तक एज तक जो है वो फीमर और टीबिया जो है वो बनाते हैं रेड ब्लड सेल्स। उसके बाद जो है ये सारी जिम्मेदारी किसको दी जाती है, उसके बाद ये जिम्मेदारी लेते हैं वर्टिब्रा, स्टर्नम और रिब, ठीक है। बियॉन्ड दिस एज यानी बीस साल के बाद most RBC continue to be produced in the bone marrow of the membranous bone such as the vertebra, sternum, ribs, ilia, ठीक है। Even these bone the bone marrow become less productive as age increases, ठीक है। तो बीस साल के बाद अगर आप लोग बीस साल से ज़्यादा बड़े हो चुके हो, आई होप कि सभी हो चुके होंगे, ठीक है, क्योंकि सभी लोग CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं, तो सभी लोग अगर बीस साल से ऊपर हो चुके हैं तो आपकी जो रेड ब्लड सेल्स हैं वो कौन बना रहा है, वर्टिब्रा, स्टर्नम एंड रिब्स जो है वो बना रही हैं, ठीक है। और जैसे जैसे एज बढ़ेगी वैसे वैसे इनका आरबीसी का प्रोडक्शन जो है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। देखो जैसे जैसे इधर को एज बढ़ रही है, thirty years, forty years, fifty, sixty, seventy, seventy तक कितना कम आ गया, ठीक है, ये सारा जो है वो डिक्रीज़ हो जाएगा, यानी ये प्रोडक्शन को डिक्रीज़ करेंगे। तो ट्वेंटी के बाद इन्होंने इंक्रीज़ किया प्रोडक्शन, यानी यहाँ पर जो परसेंटेज है, ठीक है, रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन वो ज़्यादा था और धीरे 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 वो कम होता गया जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती गई, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चलते हैं formation of red blood cells, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स के फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, formation of RBC, red blood cells के फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, इराइथ्रोपोइसिस, ठीक है, इराइथ्रोपोइसिस हम इसको बोलते हैं, ठीक है। And organ which produce RBC is termed as erythropoietic organ, ठीक है। और जो ऑर्गन उसे प्रोड्यूस करता है, ठीक है, ऑर्गन प्रोड्यूस्ड आरबीसी, जो ऑर्गन आरबीसी को प्रोड्यूस करता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, इराइथ्रोपोइटिन ऑर्गन, इराइथ्रोपोइटिक ऑर्गन, ठीक है, ठीक है। हार्म जो हार्मोन्स होता है, जो हार्मोन होता है जो स्टिमुलेट करता है रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन यानी इरेथ्रोपोइसिस, उसे हम क्या बोलते हैं, इरेथ्रोपोइटिन, ठीक है। टर्म है hormone, hormone which stimulate erythropoiesis, erythropoiesis is called, उसे हम क्या बोलते हैं, उस हार्मोन का नाम क्या है, इराइथ्रोपोइटिन। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इराइथ्रोपोइटिन, ठीक है। ये कौन प्रोड्यूस करता है, कौन प्रोड्यूस करता है, this hormone is secreted by kidney, kidney इसको सिक्रीट करती है, ठीक है, याद रखना किडनी इस हार्मोन को सिक्रीट करती है। जब इरेथ्रोपोइटिन हार्मोन सिक्रीट होता है तो ये क्या कॉज कराता है, इरेथ्रोपोइसिस, यानी रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन को इंक्रीज करवाता है, ठीक है। आई बात समझ में, ठीक है। ये कब रिलीज़ होता है ये hormone, it release during when the oxygen concentration in blood is decrease. जब हमारी ब्लड में ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन डिक्रीज़ होती है, यानी हाइपोक्सिया कंडीशन जब हमारी बॉडी में देख, देखने को मिलता है, तो उस टाइम पे इरिथ्रोपोइटिन जो है वो सिक्रीट होता है। जैसे हम uh, यहाँ पर एक ग्राफ है, इसके थ्रू देखते हैं, ठीक है। यहाँ ग्राफ नहीं, यहाँ पर ये मैंने लिया हुआ है, जो इरिथ्रोपोइटिन है is formed mainly in the kidney. Kidney में जो है ये हार्मोन प्रोड्यूस फॉर्म होता है, दिस इज़ एन हार्मोन, ठीक है, ये हार्मोन है, ठीक है, जो कि कहाँ प्रोड्यूस हो रहा है, फॉर्म हो रहा है किडनी में। नॉर्मली जो 90% है इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन वो किडनी बनाता है, और जो 10% है वो कौन बनाता है, लीवर बनाता है, ठीक है, ये 10% बनाता है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि CSIR आपसे डीप में क्वेश्चन पूछता है, तो मेजरली तो ये बात सभी को याद हो जाएगी कि इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन किडनी प्रोड्यूस करता है, ठीक है, लेकिन ये 90% ही करता है, बाकी का 10% जो है वो लीवर करता है, ठीक है, जो कि हमारे ब्लड आरबीसी के फॉर्मेशन में मदद करता है। अब ये कैसे मदद करता है, इस आ, इस फिगर के थ्रू समझते हैं, ठीक है। जब किडनी, जब हमारी बॉडी में सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, Factor that decrease oxygenation, यानी टिश्यू में जब ऑक्सीजन की कमी होती है, कब होगी ऑक्सीजन की कमी टिश्यूज़ में, यानी कब उनको लगेगा कि हमारे अंदर ऑक्सीजन कम है, जब या तो blood का वॉल्यूम लो होगा या एनीमिया कंडीशन होगी, ठीक है, प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, लो haemoglobin होगा या पुअर blood फ्लो होगा या कोई भी पल्मोनरी डिजीज़ हो जाएगी। तो ये सारी कंडीशन जो है वो टिश्यू का ऑक्सीजन जो है वो खींच लेती है, यानी टिश्यू का जो ऑक्सीजनेशन है उसको कम कर देती है। जब टिश्यू में ऑक्सीजन की कमी होता है तो ये देखा नहीं जाता है किडनी से, किडनी बोलता है चलो मैं हार्मोन सिक्रीट करता हूँ इरिथ्रोपोइटिन। वो क्या करता है, जैसे टिश्यूज़ में ऑक्सीजन की कमी होती है वो इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन को सिक्रीट कर देता है। अब इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन जाके क्या करता है, अभी मैंने कल की क्लास में आपको बताया था haematopoietic stem cells, these are a multipotent stem cells, multipotent stem cell, ठीक है, याद है आप लोगों को, कल की क्लास में मैंने आपको बताया था। तो ये क्या करता है, हीमोटोपोइटिक स्टेम सेल्स को बोलता है चलो आप Red Blood Cells बनाओ। तो ये फिर बनाते हैं प्रो इरिथ्रोब्लास्ट सेल्स बनाते हैं और प्रो इरिथ्रोब्लास्ट सेल्स से आपकी Red Blood Cells बनती हैं, ठीक है। और फिर Red Blood Cells जो है वापस से इंक्रीज़ बनना इंक्रीज़ हो जाता है और वापस से टिश्यू को ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन देने का काम कर लेती है, ठीक है। तो इस तरीके से ये साइकिल चलती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखनी है। अगर कोई डाउट होता है तो चैट बॉक्स में पूछ लेना, कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है डेथ। डेथ के बारे में अब पढ़ लेते हैं। अभी तक तो हमने फॉर्मेशन पढ़ा, अब डेथ कैसे होती है, ठीक है। डेथ ऑफ RBCs, ठीक है, Red Blood Cells की डेथ कैसे होती है, ठीक है। ओके, तो डेथ कैसे होती है RBCs की, तो one percent of total RBC are destroyed daily, ठीक है। वन परसेंट जो है हमारी बॉडी की जो RBC है वो रोज़ डिस्ट्रॉय की जाती है, ठीक है। और उतने ही नंबर में जो है वापस से जो है वो blood में भी एंटर करते हैं, यानी जितना डिस्ट्रक्शन होता है उतने ही नए RBC का भी फॉर्मेशन होता है हमारी बॉडी में, ठीक है। जो डिस्ट्रक्शन होता है RBC का वो कहाँ होता है, स्प्लीन में होता है, ठीक है, याद रखना स्प्लीन में जो है वो RBC का डिस्ट्रक्शन होता है। So it is also called as graveyard of RBC, हम इसे क्या बोलते हैं, ग्रेवयार्ड ऑफ RBC भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, जब एक्सेस RBC होता है, यानी जब Red Blood Cells की अमाउंट हमारी बॉडी में इंक्रीज़ होने लग जाती है तो उसको स्टोर किया जाता है स्प्लीन में, ठीक है, स्प्लीन में स्टोर किया जाता है और इसको हम blood बैंक ऑफ बॉडी भी बोलते हैं। तो स्प्लीन के दो नाम हैं, जब RBC का वहाँ डिस्ट्रक्शन किया जाएगा तो ग्रेवयार्ड ऑफ RBC, और जब एक्सेस RBC को वहाँ पर स्टोर किया जाएगा, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, blood bank of the body, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ, ठीक है।
ओके, नेक्स्ट चलते हैं, जो haemoglobin है, जब आरबीसी की डेथ कर दिया जाता है, यानी आरबीसी को डिस्ट्रक्शन किया जाता है, ठीक है, स्प्लीन में, तो जो haemoglobin है उसके साथ में क्या होता है, ठीक है, तो haemoglobin एक पाथवे फॉलो करता है, ठीक है, तो उस पाथवे को हम देखते हैं ज़रा, ठीक है। तो ये एक पाथवे फॉलो करता है जो सिंथेसाइज करता है, क्या, सिंथेसाइज पिगमेंट, पिगमेंट्स का सिंथेसाइज करता है, ठीक है, पिगमेंट्स का सिंथेसाइज करता है। कौन कौन से पिगमेंट्स होते हैं जरा देखते हैं पहले पाथवे। तो जो डेड आरबीसी होती हैं, डेड आरबीसी, डेड आर, ठीक है, तो जो हीम वाला पोर्शन है, ठीक है, हीम वाला पोर्शन से ही पिगमेंट बनता है। ग्लोबुलिन तो प्रोटीन है, प्रोटीन का डिस्ट्रक्शन करके अमाइनो एसिड्स में ब्रेकडाउन कर दिया जाएगा और वापस से उसे यूटिलाइज कर दिया जाएगा। लेकिन हीम के साथ में क्या होता है, हीम के साथ में ज़रा डिस्कस करते हैं। हीम जो है वो, हीम को ब्रेकआउट किया जाता है दो चीज़ों में, आयरन, आयरन और पॉरफायरिन, पॉरफायरिन जो रिंग प्रेजेंट थी, ठीक है। आयरन तो यूज़अप किया जाएगा, यानी सेल उसे यूज़ कर लेंगी वापस से, लेकिन पॉरफायरिन को जब ब्रेकआउट किया जाता है तो ये दो चीज़ों का फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है, वो है दो pigments, that is bilirubin, bilirubin, ठीक है, that is yellow pigment, yellow pigment and biliverdin, ठीक है, बिलीवर्डिन, ठीक है, इसका फॉर्मेशन करता है। This is an green pigment, ये ग्रीन पिगमेंट है, ठीक है। ये दोनों के दोनों जो है वो बाइल जूस में बनते हैं, ठीक है, यानी जो लीवर है हमारा, जो बाइल बनता है, ये दोनों के दोनों कहाँ होते हैं, बाइल जूस में, ठीक है, दोनों के दोनों क्या बनाते हैं, बाइल जूस बनाते हैं, ठीक है। ये बाइल जूस आपके इंटेस्टाइन में सिक्रीट होता है, हमारे इंटेस्टाइन में सिक्रीट होता है, सबको पता है, ठीक है। Secrete, secrete, secreted in intestine, digestion करने के लिए जो है वो इंटेस्टाइन में सिक्रीट होता है, ठीक है। तो बैक्टीरिया जो है वो कन्वर्ट कर देती है बाइल जूस को दो, आ, दो चीज़ों में, एक तो स्टर को बिलिनोजन, स्टर को बिलिनोजन हमारे स्टूल के थ्रू बाहर निकल जाता है, ठीक है, और दूसरा आता है यूरोबिलिनोजन। यूरोबिलिनोजन के साथ क्या होता है, ये यूरोबिलिनोजन हमारे blood में आता है, ठीक है, ये कहाँ आता है, blood में आता है, ठीक है, blood में आता है, और blood से जो है ये प्लाज्मा में ये जो किडनी में जाता है, ठीक है, किडनी में जाता है, और किडनी के थ्रू जो है ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, यूरोक्रोम में कन्वर्ट हो जाता है, और यूरोक्रोम से ये यूरिन के थ्रू जो है वो बाहर आ जाता है, ठीक है, इन यूरिन, यूरिन के थ्रू जो है ये बाहर आ जाता है, ठीक है। तो यूरोबिलिनोजन जो है यूरिन के थ्रू बाहर आ जाता है और स्टर्कोबिलिनोजन इस स्टूल के थ्रू जो है वो बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो पाथवे बनाता है कौन, haemoglobin का जब डिस्ट्रक्शन होता है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये बात समझ में आई होगी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, कुछ डिसऑर्डर्स देख लेते हैं आरबीसीज के, ठीक है, Red Blood Cells के डिसऑर्डर्स देख लेते हैं, ठीक है, आरबीसी डिसऑर्डर्स, ठीक है, कौन कौन से डिसऑर्डर्स होते हैं, ठीक है।
सबसे पहला है दैट इज़ पॉलीसाइथेमिया। पॉलीसाइथेमिया क्या होती है? पॉलीसाइथेमिया, पॉलीसाइथेमिया में क्या होता है, बात करते हैं। यहाँ पर जो रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो जाता है। प्लास पॉलीसाइथेमिया कंडीशन किसको बोलते हैं? Increase in number of RBC, यानी रेड ब्लड सेल्स का जब नंबर इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। ये कब होता है? It occurs at high altitude, it occurs at high altitude, ठीक है, वेयर द जो एज हो, जो परसेंट होता है ऑक्सीजन का वो लेस होता है, ठीक है, where percent of oxygen is less. High altitude में क्या होता है, ऑक्सीजन का परसेंटेज क्या होता है, लेस होता है, ठीक है। एक और कंडीशन होती है दैट इज़ एनीमिया की। एनीमिया की एनीमिया की कंडीशन में क्या होता है आपका, जो डिक्रीज डिक्रीज हो जाता है क्या, total number of red blood cells, ठीक है। So decrease in total RBC mass, red blood cell का मास जो है वो डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। और एंड हेंस हेंस जो डिक्रीज, जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है वो भी डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो डिक्रीज ओ टू कैरिंग, ठीक है, तो ओ टू भी उतना कैरी नहीं कर पाएगा जब साइज़ छोटा हो जाएगा एनीमिया की कंडीशन में, ठीक है। और ठीक है, तो इसी में जो है एनीमिया हो जाएगा। तो शेप एंड साइज़ जो है आरबीसी का, ठीक है, कौन कौन सा हो, हो सकता है, जैसे मैंने आपको एनीमिया लास्ट क्लास में भी बताया था कि मैक्रोसाइट्स बन सकता है, ठीक है, जहाँ पर विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाएगी, या माइक्रोसाइट्स हो सकता है जिसे हम हाइपोक्रोमेटिक एनीमिया भी बोलते हैं, जहाँ पर आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। और जब आरबीसी छोटी हो जाती है तो हम उसे माइक्रोसाइट्स बोलते हैं, जब आरबीसी बड़ी हो जाती है तो उन्हें हम मैक्रोसाइट्स बोलते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी लास्ट क्लास में, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia में क्या देखने को मिलता है, ये भी मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। सिकल सेल एनीमिया में आरबीसी जो है वो सिकल शेप्ड की हो जाती हैं, ठीक है, ड्यू टू पॉइंट म्यूटेशन, ठीक है। तो ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, ये ये भी हम लोग पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट ओके, तो नेक्स्ट आता है ए प्लास्टिक एनीमिया। ए प्लास्टिक एनीमिया में क्या होता है, जब हमारा जो रेड ब्लड सेल्स का प्रोडक्शन जो बोन मैरो में हो रहा है जब वो डिक्रीज हो जाता है तो उसे हम क्या बोल देते हैं, ए प्लास्टिक एनीमिया, यानी when production of RBC is in bone marrow, bone marrow is decreased, ठीक है, इज़ डिक्रीज्ड, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, ए प्लास्टिक एनीमिया, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टर्म आता है that is G six P D, G six P D deficiency anaemia, ठीक है, डेफिशिएंसी एनीमिया, ठीक है। ये मैं इसलिए पढ़ा रही हूँ ताकि कहीं अगर एक वन टू मार्क्स के क्वेश्चन में अगर आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए सारे नेम्स वगैरह, ठीक है। तो ये क्या है, ये ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है। It is autosomal, autosomal recessive, recessive disorder है, ठीक है। अगर इसके बारे में और जानना हो तो आप गूगल में सर्च कर लेना, ठीक है, आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट चलते हैं दैट इज़ थैलेसीमिया, ठीक है। थैलेसीमिया, थैलेसीमिया में क्या होता है, ठीक है, थैलेसीमिया भी क्या है, जैसे आ, अभी जी सिक्स पी डी जो था वो रिसेसिव था, यानी ऑटोसोमल रिसेसिव था, तो ये भी जो है वो ऑटोसोमल रिसेसिव होता है, ठीक है। So it is autosomal recessive disorder, disorder, ठीक है। और इसमें क्या होता है, result in, result in deficient, deficient और defective haemoglobin formation, defective haemoglobin formation, या तो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन नहीं होगा, ठीक है, जेनेटिक डिसऑर्डर है, या फिर होगा भी तो डिफेक्टिव हीमोग्लोबिन, ऐसे हीमोग्लोबिन जो कि ऑक्सीजन को कैरी नहीं कर पाएंगे, यानी डिफेक्टिव हीमोग्लोबिन। तो इस तरीके से जो है वो थैलेसीमिया डिजीज़ होती है, ठीक है। तो ये सारे थे डिसऑर्डर्स ऑफ आरबीसी, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे वाइट ब्लड सेल्स, ठीक है। वाइट ब्लड सेल्स को हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, डब्ल्यू बी सीज़ को, ठीक है। इनको भी थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, उतना नहीं पढ़ेंगे जितना इम्यूनोलॉजी में पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन लगभग जो है जितना जानना ज़रूरी है उतना blood के कंटेक्स्ट में उतना मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। उसके बाद हमारा बचता है ब्लड प्लेटलेट्स, ब्लड प्लेटलेट्स हम पढ़ेंगे, ठीक है। ब्लड प्लेटलेट्स के बाद हम पढ़ेंगे ब्लड ग्रुप्स, ब्लड ग्रुप्स, ठीक है। और ब्लड ग्रुप्स के बाद हम लोग पढ़ेंगे ब्लड क्लॉटिंग, ठीक है। और फिर हमारा जो है वो blood and circulation जो है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये चार टॉपिक बचे हैं, आ, पांच टॉप, हाँ चार टॉपिक बचे हैं, W B Cs, blood platelets, blood groups and blood clotting, ठीक है। तो इनको भी हम डील करेंगे, ठीक है। सो कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, ठीक है, और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें वीडियो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।